So finally, January month की Electric Two-Wheelers की Sales Report आ गई है इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Top 8 Companies के Sales Number बताएंगे Last month के मुकाबले इतने चेंज आए हैं इन फिगर्स में So start करते हैं नमबर 8 से 8 वे प्लेस पर है Kinetic Energy Kinetic Energy ने January के महिने में Sales की थी 1336 वेहिकल्स की दिसंबर में इनके यही नमबर थे 1152 So इनकी month on month growth हुई है 16% की Moving forward, number 7 पर है बजाच्चे तक बजाच्चे तक ने January के महिने में Sales की है 266 वेहिकल्स की दिसंबर में इनकी Sales हुई थी just 2888 वेहिकल्स की So इनकी month on month growth decline हुई है 10% से So number 6 पर है Ampere Auto Ampere ने January के महिने में Sales की है 2424 वेहिकल्स की दिसंबर के महिने में इनकी month on month growth निल के आसपास है अगर हम Ampere Auto की बात करें Ampere ने recently एक नया product launch किया है Primus Electric So देखने वाली बात होगी इसके आने के बाद इनके Sales figure improve होंगे क्या इसके साथ हम पहुँच गए Top 5 पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नंबर 4 पर कौन है नंबर 4 पर है Hero Electric Hero Electric ने January के महिने में 6457 वेहिकल्स की है वहीं दिसंबर के महिने में इनकी Sales थी 8,096 So इनका भी month on month growth डिकलाइन हुआ है 20% से अगर आप नोटिस करेंगे तो नंबर 5 पर जो ओकिनावा थे और नंबर 4 पर Hero इन दोनों के month on month growth डिकलाइन हुए है उसका एक रीजन इन दोनों की Subsidies जो government ने बंद कर दिये वह भी हो सकता है चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं नंबर 3 पर नंबर 3 पर है एथर एथर ने जनवरी में सेल की थी 9187 वहिकल की वही दिसंबर में इन्होंने सेल की थी 7689 वहिकल की इनकी month on month growth हुई है 19% की एथर की जो 19% की growth हुई है इन्होंने last month अपने कुछ products को redesign करके launch किया था उसकी वजह सकती है so now moving forward and बात करेंगे number 2 spot पर कौन है number 2 spot पर है TVS TVS company ने पिछले कुछ time में एक अच्छी growth दिखाई है and अब इनके कुछ नए products भी आने वाले हैं कोई नई बात नहीं होगी अगर इनकी sales figure में आपको एकदम spike देखनों को मिले after this finally बात करते है top one पर top one पर वह company है जिनको आप mostly accident के लिए या जिनके front suspension टूट जाने की news सुनते है and yes आपने सही guess किया ओला ओला के January के sales number है 16,270 ओला के January के sales number है 18,270 वहीं दिसंबर में इन्होंने sales के थी 17,383 vehicles की so इसी के साथ इनकी month on month growth ही है 5% की इसी के साथ this is the end of the video in case आपको वीडियो अच्छी लगी है keep subscribe to our channel for more such electric vehicle updates